हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel IR Study में। दोस्तों इस वीडियो हम मिश्रण यानी कि alligation के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और बहुत ही देखिए शॉर्ट मेथड से बेस्ट अप्रोच से हम इन क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे जो कि प्रीवियस ईयर एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है और आगामी परीक्षा में भी देखिए ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यानी कि डेटा बदल जाता है, कॉन्सेप्ट तो सेम ही रहता है। तो देखिए लेटेस्ट RRB NTPC stage two का सवाल है, यहाँ पर देखिए जेई का सवाल आप देख सकते हैं और इसके अलावा हम SSC, CGL, CHSL, CPO और एमटीएस में आए हुए क्वेश्चन जो है प्रीवियस ईयर के उनको ही हम इस वीडियो में कवर करेंगे। चैप्टर वाइज क्वेश्चन को हम वीडियो में सॉल्व कर रहे हैं, यानी कि कम समय में ही आप पूरे चैप्टर का रिवीजन कर सकते हैं, बहुत ही कम समय में, यानी कि 12 मिनट। इसके अलावा देखिए आप आधे घंटे में ही पूरे चैप्टर को रिवाइज कर सकते हैं और इसके पहले वाले वीडियो यदि आपने नहीं देखे तो आप उनको भी चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो चलिए हम बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं इसमें पहला क्वेश्चन क्या दिया गया है। तो देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन दिया गया है कि एक मिश्रण की 90 लीटर मात्रा में दूध और पानी का अनुपात चार अनुपात एक है। इसके अलावा देखिए दूसरे मिश्रण की 90 लीटर मात्रा में दूध और पानी का अनुपात तीन अनुपात यहाँ पर दो है। तो देखिए दोनों ही जो हमें यहाँ पर मिश्रण के दिए गए हैं घोल, वो दोनों ही नब्बे नब्बे लीटर के, यानी कि दोनों में ही मात्रा नब्बे लीटर नब्बे लीटर की है। अब दोनों मिश्रणों में दूध की मात्राओं का धनात्मक यानी कि पॉजिटिव अंतर कितना होगा ये हमें बताना है। तो देखिए जैसे कि ये प्रैक्टिस सेशन है तो सबसे पहले आप वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को खुद से ट्राई कीजिएगा और उसके बाद आप वीडियो को आगे कंटिन्यू कीजिएगा। सभी क्वेश्चन को आपको ऐसे ही करना है कि पहले खुद से ट्राई करना है और उसके बाद आपको आगे सोल्यूशन इसका देखना है। तो देखिए यहाँ पर दोनों मिश्रण यहाँ पर दिए गए हैं, नब्बे नब्बे मात्रा इनकी दी गई है नब्बे लीटर में। उसमें देखिए मिल्क और वाटर यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मिल्क और यहाँ पर देखिए मिल्क और वाटर का जो अनुपात दिया गया पहले वाले में वो तो दिया गया है चार अनुपात एक। इसके अलावा देखिए ये तो है यहाँ पर पहला वाला घोल। इसके अलावा दूसरे वाला घोल की अगर हम बात करें तो दूसरे वाले घोल में जो यही रेशो दिया गया है वो दिया गया है तीन अनुपात यहाँ पर दो का। तो बस देखिए यहाँ पर अगर आप इनका योग करेंगे तो इनका भी पाँच योग आएगा और यहाँ पर इनका योग करेंगे तो आप इनका भी पाँच ही योग आएगा। तो हम क्या करते हैं, इनका यहाँ पर अलग अलग मिल्क और वाटर की मात्रा को यहाँ पर हम लिख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर जब हम पाँच से इसको डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर एक की मात्रा कितनी आ जाएगी, यहाँ पर अट्ठारह। तो अठारह में देखिए हम इसमें भी मल्टीप्लाई कर देंगे और इसमें भी मल्टीप्लाई कर देंगे। क्यों ऐसा करेंगे, क्योंकि दोनों में देखिए पाँच है और दोनों ही गोल यहाँ पर नब्बे नब्बे लीटर के दिए गए हैं। क्योंकि देखिए इसमें भी जो ये पहला वाला मिश्रण है उसमें भी नब्बे लीटर घोल है और जो दूसरा वाला है इसमें भी नब्बे लीटर घोल दिया गया है। तो देखिए पहले में अठारह चौक बहत्तर, यानी कि इसमें जो दूध हो जाएगा पहले वाले में वो तो बहत्तर लीटर हो जाएगा और पानी होगा इसमें अठारह कम अठारह, यानी कि अठारह लीटर इसमें पानी होगा। और दूसरे वाले घोल की अगर हम बात करें तो अठारह तिया चौवन, यानी कि इसमें तो देखिए चौवन लीटर दूध होगा और अठारह दूना छत्तीस।
छत्तीस लीटर इसमें क्या होगा, पानी होगा। लेकिन हमें बताना है यहाँ पर देखिए क्वेश्चन की लैंग्वेज आप ध्यान से देखिएगा, दोनों मिश्रणों में दूध की मात्राओं का अंतर कितना होगा। तो देखिए ये तो पहला वाला है मिश्रण और यहाँ पर देखिए ये दूसरा वाला है मिश्रण, दोनों में ही हमने देख लिया। यहाँ पर आप यहाँ पर देख सकते हैं ये दोनों है दूध दोनों मिश्रण में और ये दोनों मिश्रण में है पानी। हमें बताना है कि दूध का पॉजिटिव अंतर कितना है। तो देखिए अठारह तिया चौवन, अठारह चौक बहत्तर, यानी कि आ जाएगा आंसर हमारा अट्ठारह लीटर, क्योंकि देखिए जब हम बहत्तर में से चौवन को माइनस करेंगे तो आंसर आ जाएगा हमारा अठारह लीटर, यानी कि इन दोनों का ही हमसे डिफरेंस पूछा गया था, अठारह लीटर होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ऑप्शन बी हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। जब आप इसको खुद से सॉल्व करेंगे तो आप बहुत ही कम टाइम में इसको सॉल्व कर लेंगे, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। देखिए ये अगला क्वेश्चन देखिए सीजीएल टीयर टू का सवाल यहाँ पर दिया गया है कि एक बर्तन में अम्ल यानी कि एसिड और वाटर का वाटर देखिए बत्तीस लीटर घोल है, दोनों का ही अम्ल और जल का बत्तीस लीटर घोल है, जिसमें अम्ल और जल का अनुपात पाँच अनुपात तीन दिया गया है। जब बर्तन में से बारह लीटर घोल निकाला निकाल लिया जाता है और बर्तन में साढ़े सात लीटर पानी मिला दिया जाता है तो यहाँ पर देखिए प्राप्त घोल में अम्ल और जल का अनुपात क्या होगा ये हमें बताना है। तो देखिए यहाँ पर एसिड लिख लेते हैं, यानी कि या अम्ल बोल दो इसको या एसिड, और यहाँ पर देखिए पानी, चलिए पानी पी से डिनोट कर देते हैं हम पानी को। इसमें देखिए टोटल घोल जो है वो बत्तीस लीटर का घोल है, लेकिन इसमें से क्या किया गया, बारह लीटर घोल इसमें से निकाल लिया गया। तो जब इसमें से बारह लीटर घोल निकाल लिया तो बचा कितना, बीस लीटर, क्योंकि देखिए बत्तीस माइनस कर देंगे हम इसमें से बारह तो आ जाएगा हमारा बीस लीटर। अब यहाँ पर बोला गया है कि जिसमें पानी यानी कि अम्ल और पानी का अनुपात पाँच अनुपात यहाँ पर देखिए कितना दिया गया है, पाँच अनुपात तीन हमें दे दिया गया है। जब पाँच अनुपात तीन यहाँ पर देखिए इनका अनुपात दे दिया तो इनकी मात्रा हम यहाँ से निकाल सकते हैं, यानी कि हमारे हिसाब से जो टोटल घोल है अनुपात के हिसाब से वो है आठ लीटर, लेकिन क्वेश्चन में यहाँ पर गिवन है कि ये बीस लीटर है, क्योंकि बत्तीस में से हमने बारह लीटर घोल निकाल लिया तो बचा कितना है बीस लीटर, यानी कि जो आठ की मात्रा है वो बीस है। बीस किसके बराबर है, ये आठ के बराबर है। तो अब हम देखिए इसकी निकाल लेंगे मात्रा तो पाँच से इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे। तो जब हम इसमें से काटेंगे देखिए चार से इसको काटेंगे हम, चार दूना में आठ और यहाँ हो जाएगा ये चार पंजे बीस, पाँच पंजे पच्चीस बटे दो, यानी कि इसकी अम्ल की जो मात्रा आ जाएगी इस मिश्रण में वो आ जाएगी साढ़े बारह लीटर, या फिर इसको पच्चीस बटे दो ही लिख सकते हैं। इसके अलावा देखिए दूसरी जो हम निकालेंगे तो यहाँ पर अब अब की बार हम क्या करेंगे, टोटल देखिए मात्रा कितनी है, यानी कि बीस जो है ये आठ के बराबर है, और हम निकाल लेंगे इसमें से इसमें पानी कितना है तो पानी है तीन, तो इसमें तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे, चार पंजे बीस, चार दूना में आठ, और ये हो जाएगा पाँच या पंद्रह बट्टे में दो, तो यहाँ आ जाएगा ये पंद्रह बटे में दो। तो यहाँ से देखिए अलग अलग इनका हमने मात्रा निकाल ली कि पानी कितना है और यहाँ पर देखिए एसिड कितना है। तो यहाँ पर देखिए एसिड तो है साढ़े बारह लीटर और पानी है इसमें साढ़े सात लीटर, तो टोटल हो जाएगा यहाँ पर ये कितना बीस लीटर। लेकिन यहाँ पर देखिए सिर्फ पानी ही अब के बाद इसमें मिला दिया गया। बर्तन में क्या किया गया, इसमें सिर्फ यहाँ पर दिया गया है कि इसमें सिर्फ साढ़े सात लीटर पानी मिलाया गया। पानी मिलाया, एसिड तो उतना ही है जितना इसमें पहले था। तो प्राप्त घोल में अम्ल और जल का अनुपात हमसे पूछा है कि अब कितना होगा एसिड और पानी का यहाँ पर अनुपात। तो इसमें देखिए आप क्या कीजिएगा, साढ़े सात लीटर पानी और ऐड कर देंगे हम इसमें, तो साढ़े सात मतलब पंद्रह बटे दो। तो यहाँ पर देखिए एसिड तो उसमें अभी भी पच्चीस बटे दो यानी कि साढ़े बारह लीटर ही है, और यहाँ पर अब ये हो जाएगा कितना, पंद्रह पंद्रह तीस बटे दो यानी कि पंद्रह। तो देखिए यहाँ से अब हम इसको काटेंगे जब, तो पाँच पंजे पच्चीस और ये हो जाएगा पाँच थे पंद्रह, ये दो दो बटे वाला इधर जाएगा, ये गुणा में चला जाएगा, तो पाँच अनुपात में हो जाएगा छः। अब जो उनमें अनुपात होगा अम्ल और पानी का वो होगा पाँच अनुपात छः, ऑप्शन ए होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो यहाँ पर देखिए आसानी से क्वेश्चन को हम इसको सॉल्व कर सकते हैं, बस लैंग्वेज को आपको समझना है और जैसे जैसे हमसे बोला गया है वैसे वैसे हमें स्टेप बाय स्टेप इसको सॉल्व करते बढ़ जाना है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन। यहाँ पर देखिए दो प्रकार के चावल है जिनका मूल्य अड़तीस रुपये प्रति के जी है और बयालीस रुपये प्रति किलोग्राम है। और यहाँ पर देखिए समान मात्रा में मिलाए जाते हैं, इनको जितना भी खरीदा गया है समान मात्रा में इनको मिला दिया गया। और मिलाने के बाद देखिए यहाँ पर क्या किया गया, पैंतालीस रुपये प्रति के जी के भाव से इनको बेच दिया गया। अब हमें प्रॉफिट कितना होगा ये हमें बताना है। तो मान लीजिए देखिए अड़तीस रुपये किलो के हिसाब से उसने एक किलो चावल खरीदे, प्लस दोनों को मिलाना है ना, तो और बयालीस किलो बयालीस रुपये प्रति के जी के भाव से भी उसने एक किलो चावल खरीदे, तो टोटल चावल उसने खरीदे कितने, दो किलो। दो किलो चावल उसने खरीदे और उनको बेचा किस भाव से, पैंतालीस रुपये प्रति के जी के भाव से उसको बेच दिया। यानी कि एक किलो अगर पैंतालीस के बेचेगा तो दो किलो कितने के बेचेगा, वो नब्बे रुपये के। खरीदे कितने के उनने, अड़तीस गुणा में एक अड़तीस आ जाएगा यहाँ पर, प्लस के बयालीस गुणा में एक बयालीस आ जाएगा। दोनों को जब हम ऐड करेंगे तो देखिए चालीस और तीस सत्तर, सत्तर दो अस्सी, यानी कि अस्सी रुपये में उसने चावल को ख़रीदा और नब्बे रुपये में उसने चावल को बेच दिया। तो कितने का प्रॉफिट हुआ उसको, दस रुपये का। किसके ऊपर हुआ, कॉस्ट प्राइस के ऊपर होता है हमेशा। देखिए ये तो आ जाएगा इनका कॉस्ट प्राइस, ये आ जाएगा उसका सेलिंग प्राइस, क्योंकि वो नब्बे रुपये प्रति के जी के भाव से बेच रहा है, दो किलो चावल बेचेगा वो तो नब्बे रुपये के उसको बेचने पड़ेंगे, यानी कि नब्बे रुपये के बिकेंगे। खरीदे कितने के उसने, अस्सी रुपये के, दोनों मिक्स करके वो बेच रहा है। देखिए तो देखिए अस्सी रुपये में खरीदे और बेचा नब्बे में, प्रॉफिट कितना हुआ दस का, जीरो से जीरो कैंसिल, एक बटे आठ का मतलब होता है साढ़े बारह परसेंट। तो साढ़े बारह परसेंट का क्या होगा, उसको लाभ होगा। यही हो जाएगा हमारा आंसर इसका ऑप्शन बी। तो ऑप्शन बी हो जाएगा साढ़े बारह परसेंट का उसको प्रॉफिट होगा।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार। यहाँ पर एक दुकानदार तीस रुपये प्रति केजी की दर से तीस रुपये प्रति केजी की दर पर खरीदे गए तीस किलो चावल और अट्ठाईस रुपये दर पर खरीदे गए चालीस किलो चावल को मिश्रित करता है, यानी कि उनको मिला देता है खरीदने के बाद, और वह इस प्रकार बने पूरे मिश्रण को अट्ठाईस रुपये पर केजी के हिसाब से बेच देता है। तो परसेंट लाभ या हानि कितना होगा ये निकटता में हमें बताना है। यहाँ पर देखिए वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को एक बार खुद से सॉल्व कीजिएगा और उसके बाद आप इसका सोल्यूशन देखिएगा। तो देखिए यहाँ पर हमें क्या करना होगा, देखिए यहाँ तीस के जी के हिसाब से यानी कि एक किलो चावल तीस रुपये का है और उसने खरीदे तीस किलो ही, तो टोटल कितने रुपए के चावल उसने खरीद लिए, टोटल नब्बे रुपये के चावल उसने खरीदे, वो सॉरी नौ सौ रुपये के, तीन तीस का स्क्वायर नौ, तीस गुणा में तीस आ जाएगा नौ सौ, तो नौ सौ रुपये उसने यहाँ पर खर्च कर दिए। इसके अलावा देखिए उसने जो चालीस किलो चावल खरीदे यानी कि अट्ठाईस रुपये पर केजी के हिसाब से, अट्ठाईस रुपये पर केजी के हिसाब से उसने चावल खरीदे कितने, चालीस के जी, तो कितने रुपए उसने इन पर खर्च किए होंगे, तो ये जीरो आ जाएगा यहाँ, चार चार अट्ठे बत्तीस का दो हासिल तीन और चार दूना आठ और तीन ग्यारह, तो ग्यारह सौ बीस रुपये उसने यहाँ पर खर्च कर दिए। तो टोटल उसने खर्च कितने किए, तो ग्यारह सौ, नौ सौ, दो हज़ार, यानी कि दो हज़ार बीस रुपये को उसने चावल खरीद लिया टोटल सत्तर के जी, क्योंकि देखिए चालीस के जी तो यहाँ खरीदे उसने और तीस के जी उसने यहाँ खरीदे, तो टोटल सत्तर किलो चावल उसने यहाँ पर खरीद लिए। आगे देखिए इसके क्वेश्चन की अगर हम लैंग्वेज को देखें, यहाँ पर पढ़े आगे, तो देखिए बोला गया कि इस प्रकार वह प्रकार इस प्रकार बने पूरे मिश्रण को अट्ठाईस रुपये पर केजी की दर से बेचता है। तो देखिए अट्ठाईस रुपये पर केजी की दर से बेच रहा है वो, यहाँ पर बोला गया है कि तीस के जी चावल उसने खरीदे, यानी कि तीस के जी तो तीस रुपये के भाव से खरीदे और अट्ठाईस रुपये की दर से खरीदे उसने चालीस किलो चावल। अब बेच भी रहा है वो कितने को, अट्ठाईस रुपये के जी के हिसाब से ही। तो देखिए अगर वो अट्ठाईस रुपये पर के जी के हिसाब से चालीस किलो चावल बेचेगा तो उसको ना लाभ होगा ना हानि, क्योंकि खरीदे उसने। लेकिन यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखें तो देखिए तीस के जी चावल उसने खरीदे, यानी कि तीस रुपये प्रति के जी के हिसाब से चावल खरीदे उसने तीस किलो, लेकिन बेच रहा है वो उनको अट्ठाईस रुपये के हिसाब से, तो हंड्रेड परसेंट उसको हानि तो होनी ही तय है, क्योंकि यहाँ पर अट्ठाईस रुपये के हिसाब से उसने चालीस किलो चावल खरीदे थे और बेच भी रहा है वो, देखिए लास्ट में अट्ठाईस के हिसाब से ही वो बेच रहा है, तो यहाँ पर तो उसको कुछ भी हानि नहीं होने की, क्योंकि अट्ठाईस के हिसाब से उसने खरीदे और अट्ठाईस के हिसाब से उसने बेच दिए। हानि जो होगी उसको तीस के जी चावल पर होगी। अब देखिए चावल तो है तीस के जी और खरीदे कितने थे उसने तीस रुपये पर के जी के हिसाब से, और बेच कितने का रहा है वो अट्ठाईस रुपये पर के जी के हिसाब से, तो एक किलो पर होगी उसको दो रुपये की हानि, तो तीस किलो पर कितने की हो जाएगी उसको, साठ रुपये की उसको लॉस होगा। पैसे में पैसे की अगर हम बात करें तो टोटल जो उसको हानि होगी वो साठ रुपये की होगी। अगर आप इसको पूरा सॉल्व करेंगे तो आप पूरा ऐसे करेंगे, अट्ठाईस रुपये प्रति के जी के हिसाब से उसने चावल बेचे कितने, सत्तर रुपये किलो। तो इसके गुणा करेंगे आप, इसके गुणा करने के बाद जो भी आएगा, तो यहाँ पर देखिए इसके गुणा करने के बाद अट्ठाईस गुणा में सत्तर, तो इतना लंबा नहीं करना, उसमें से माइनस करेंगे आप फिर इसको दो हज़ार बीस को जो भी आएगा, जो भी बड़ी वैल्यू होगी उसमें से छोटी वैल्यू को हम माइनस करके देखेंगे। उसके बाद हमारा जो अंतर निकलेगा ना वो साठ ही निकलेगा। तो हम इसको ना लिख करके हम डायरेक्टली देख लेंगे कि टोटल हमारा लाभ हो रही है या, या हानि हो रही है। तो देखिए साठ रुपये की हमें हानि हो रही है। हानि किस पर होती है, कॉस्ट प्राइस पर हो या लाभ, लाभ भी कॉस्ट प्राइस पर। तो कॉस्ट प्राइस हमारा है कितना, दो हज़ार बीस, तो ये है हमारा सीपी। अब देखिए इसके ऊपर दो हज़ार बीस के ऊपर हानि हो रही है हमें साठ रुपये की, परसेंट में हमें आंसर देना है इसका। तो दो हज़ार बीस के ऊपर है साठ रुपये का लॉस, तो हंड्रेड परसेंट यानी कि सौ से इसके गुणा कर देंगे हम परसेंट में उत्तर निकालने के लिए। तो जीरो से देखिए जीरो कैंसिल हो जाएगा यहाँ पर, ये तो हम काट लेते हैं यहाँ पर दो से काट लेते हैं इसको, दो ही कम दो, जीरो बचा यहाँ, दो ही कम दो, यहाँ जाएगा ये ऊपर दो तिया छः यानी कि तीस, और यहाँ जाएगा ये ऊपर गुणा में यहाँ पर एक दस चल रहा है तो यहाँ जाएगा ऊपर तीन सौ। तो देखिए नीचे आप मान लीजिए यहाँ पर एक सौ एक ना हो करके यहाँ पर ये सौ है, अगर ये सौ है तो ये इसका तीन गुना हो जाएगा, तीन बार जाएगा ये, तो हमें बताना है लगभग में ही उत्तर। तो तीन परसेंट का क्या होगा, उसको लॉस होगा यानी कि हानि होगी तीन परसेंट की, ऑप्शन सी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर पाँच है यहाँ पर देखिए, टेन परसेंट पानी युक्त सोलह लीटर दूध को, जिस इस सोलह लीटर दूध में दस परसेंट पानी है। अब देखिए उसको इतना पतला करने के लिए उसमें कितने लीटर पानी मिलाया जाना चाहिए कि मिश्रण में पानी की मात्रा बीस परसेंट हो जाए। पहले तो देखिए दस परसेंट है, अभी बीस परसेंट उसमें पानी की मात्रा करने के लिए उसमें हमें कितना और पानी उसमें डालना पड़ेगा ये हमें बताना है। तो देखिए कुल सोलह लीटर तो इसका क्या है, दूध है, और उसमें पानी कितना है टेन परसेंट, तो टेन परसेंट इसका हम निकाल लेंगे तो कितना आ जाएगा वन पॉइंट सिक्स। अब देखिए पानी तो है इसमें, पानी यहाँ पर ये आ गया, पानी कितना आ गया यहाँ पर वन पॉइंट सिक्स लीटर। तो दूध कितना बचेगा इसमें, दूध आ जाएगा इसमें बी, इसको सोलह में से वन पॉइंट सिक्स को माइनस कर देंगे तो यहाँ जाएगा ये चौदह दशमलव छः, चौदह लीटर छः सौ एम एल यहाँ पर आ जाएगा दूध। अब देखिए इसमें हम क्या करेंगे, पॉइंट हटाने के लिए इसमें हम दस से मल्टीप्लाई कर देते हैं, यहाँ पर दस से मल्टीप्लाई कर देते हैं यहाँ पर, तो हमारा जो उत्तर आएगा ना उसमें हमें क्या करना पड़ेगा, दस से डिवाइड लगानी पड़ेगी। डिवाइड क्यों लगानी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पर हमने दस से गुणा किया है इसलिए हम वहाँ पर डिवाइड लगाएंगे। तो देखिए यहाँ पर जो, अब यहाँ पर देखिए दूध पानी तो हो जाएगा सोलह लीटर, और यहाँ पर देखिए दूध हो जाएगा ये यहाँ पर वन पॉइंट सिक्स नहीं वन पॉइंट फोर आएगा यहाँ एक सौ चवालीस यानी कि चौदह पॉइंट चार, तो गुणा कर दिया दस से तो यहाँ जाएगा ये चवालीस, एक सौ चवालीस।
यानी कि यहाँ पर जो ये हमने क्या किया इसमें तो यहाँ पर सोलह लीटर लिखा हुआ था ना, ये हमने अपनी कैलकुलेशन आसान आसान बनाने के लिए इसको इसमें एक जीरो बढ़ा दिया, तो इसको हमने 160 मान लिया। आप इसको ऐसा भी बोल सकते हैं। अब देखिए इसमें जो बोला गया है कि ये जो सोलह लीटर पानी है इसमें हमें और पानी मिलाना है, तो कितना पानी और मिलाना है इसमें, मान लीजिए इसमें हमने एक्स लीटर पानी और मिला दिया, इससे क्या होगा, इसमें बीस परसेंट की मात्रा हो जाएगी पानी की। बीस परसेंट का अगर इसमें पानी बीस परसेंट होगा तो अस्सी बचा हुआ क्या होगा इसमें दूध होगा, यानी कि अस्सी परसेंट क्या होगा इसमें दूध होगा। अब देखिए यहाँ पर जब ये अस्सी परसेंट इसमें दूध है तो दूध को हमने कॉमन रख दिया। अब यहाँ पर हम एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे, यानी कि टोटल हमें पानी इसमें कितने लीटर मिलाना है वो वैल्यू हम यहाँ से निकाल लेंगे। तो देखिए बीस चौक होता है यहाँ पर ये अस्सी, अब इसकी क्रॉस मल्टीप्लाई हम कर लेंगे तो यहाँ जाएगा ये सोलह चौक का चौंसठ प्लस के यहाँ जाएगा ये चार एक्स बराबर आ जाएगा ये एक सौ चवालीस के। अब एक सौ चवालीस में से हम चौंसठ को माइनस कर देंगे तो यहाँ जाएगा ये फोर एक्स बराबर क्या आ जाएगा, देखिए चार में से चार गया जीरो बचेगा, और यहाँ देखिए चौदह में से छः गया यहाँ आठ बचेगा, और चार दूना होते हैं यहाँ पर आठ, तो एक्स की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी बीस लीटर। लेकिन आंसर हमारा बीस लीटर नहीं है, हमें क्या करना होगा इसमें जो हमने जीरो बढ़ाया था ये जीरो हमें कैंसिल करना पड़ेगा, तो इसमें दस से हम डिवाइड लगा देंगे तो आंसर फाइनली जो आएगा हमारा वो आएगा दो लीटर। दो लीटर पानी हम इसमें और डालेंगे, जिससे क्या होगा इसमें पानी की मात्रा बीस परसेंट हो जाएगी। जब हम इसमें दो लीटर दूध वो सॉरी दो लीटर पानी और मिला देंगे इस दूध के अंदर तो पानी की मात्रा इसमें बीस परसेंट होगी, और जो यहाँ पर देखिए दूध है उसकी मात्रा हो जाएगी इसमें अस्सी परसेंट। क्वेश्चन नंबर छः देखिए यहाँ पर दो तीन वो सॉरी तीन रेशो दो के अनुपात में दूध और पानी वाले एक द्रव की दो लीटर मात्रा को दो तीन अनुपात के अनुपात में दूध और पानी वाले एक अन्य द्रव की मात्रा जिसमें तीन लीटर है में मिलाया जाता है। नए मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात क्या होगा ये हमें बताना है। तो देखिए सरल ही क्वेश्चन है तो यहाँ पर देखिए मिल्क है और यहाँ ये वाटर है, रेशो कितना है यहाँ पर two ratio three ratio two है, सॉरी शुरू वाले में थ्री रेशो टू। टोटल है कितना द्रव, दो लीटर है। अब देखिए दो लीटर है यहाँ पर ये, लेकिन हमारे हिसाब से तो कितना है पाँच लीटर, जबकि क्वेश्चन में दिया गया है यानी कि यहाँ पर दिया गया है कि ये तो दो लीटर है, यानी कि पाँच की जो वैल्यू है यहाँ पर ये दो जो है ये पाँच की वैल्यू है। अलग अलग निकालने के लिए पहले हम इसमें तीन से गुणा करेंगे और फिर हम इसमें दो से गुणा करेंगे, तो जो यहाँ पर वैल्यू आ जाएगी देखिए मिल्क की और वाटर की, वो यहाँ से हम निकाल लेंगे। तीन से इसमें गुणा करेंगे हम, तीन दूना में छः, यानी कि यहाँ तो आ जाएगा देखिए छः बटे में पाँच।
दूध आ गया ये तो, और इसमें अब के बार हम दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ जब तीन तीन हटा के हम दो से गुणा करेंगे तो दो दूना चार, यहाँ जा गए चार बटे में पाँच, तो ये आ गया क्या इसमें पानी पहले वाले द्रव में। दूसरे वाले में भी देखिए जो रेशो दिया गया है दूसरे वाले में, वो रेशो कितना, ये तो देखिए पहले वाला मिश्रण है यानी कि पहले वाला ये गोल है। अगर दूसरे वाले की अगर हम बात करें तो देखिए मिल्क और वाटर का जो यहाँ रेशो दिया गया है वो दिया गया है टू रेशो थ्री, और इस बार जो विलियन है हमारे हिसाब से तो पाँच ही लीटर है, लेकिन क्वेश्चन में दिया गया है कि पाँच लीटर नहीं है, वो तो तीन लीटर है। तीन लीटर यहाँ पर देखिए ये तीन लीटर दिया गया है, तो पाँच का जो वैल्यू दी गई है वो तीन दी गई है, यानी कि पाँच तीन जो है ये पाँच का मान है। तो अब अलग अलग निकालने के लिए हम इसमें पहले दो से गुणा करेंगे फिर तीन से, तो इतनी कैलकुलेशन तो हम मन में भी कर सकते हैं। तो यहाँ जाएगा ये दो तिया छः, छः बटे पाँच रेशो यहाँ जाएगा तीन तिया नौ, नौ बटे पाँच। अब बताना है कि दूध और पानी का अनुपात कितना होगा। तो देखिए सबके बटे में क्या है यहाँ पर पाँच है, तो पाँच से पाँच को हम पहले ही कैंसिल कर देंगे, इनको हटा दो। सबके बटे में पाँच है तो कैंसिल कर दो। अब इनको जोड़ दो, जो भी बचा हुआ है दूध को दूध में जोड़ देना है और पानी को पानी में। तो यहाँ जाएगा छः प्लस के, यहाँ पर भी देखिए ये छः ही लीटर है तो प्लस छः रेशो यहाँ जाएगा ये चार प्लस के, यहाँ पर कितना है नौ है, तो यहाँ जाएगा बारह और नौ चार तेरह, तो रेशो आ जाएगा बारह रेशो तेरह। ऑप्शन बी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। <coughs> सॉरी। तो देखिए ये क्वेश्चन बहुत ही सरल होता है, alligation के सवाल है ये। तो यहाँ पर देखिए मिश्रण के जो सवाल है आसानी बनते हैं, यहाँ पर इनको समझाने में थोड़ा सा मैं समय ले रहा हूँ, बाकी बहुत सरल क्वेश्चन है, इनको आप खुद भी सॉल्व कर पा रहे होंगे। और देखिए ये लेटेस्ट सवाल है, ऐसा नहीं कि बहुत पुराने सवाल ले लिए हमने, पेज टू का सवाल है, देखिए ये एनटीपीसी में आया हुआ सवाल है। और ऐसे सवाल अक्सर घर पे तो हम कर लेते हैं, लेकिन जब हम पे प्रेशर बनता है ना कि एग्ज़ाम हॉल में ऐसे सवाल नहीं बन पाते हैं, क्योंकि वहाँ पर प्रेशर ज़्यादा होता है और घर पे तो हम कितना भी समय लगा करके सॉल्व कर लेते हैं, लेकिन इन टाइम सॉल्व करना वो है जो सॉल्व कर, यानी कि अगर हम एग्ज़ाम हॉल में या टेस्ट सीरीज में इनको सॉल्व कर पा रहे हैं तो ही हम मानेंगे कि हमारी तैयारी थोड़ी अच्छी चल रही है। अदरवाइज़ आप इनको सॉल्व करने में यदि थोड़ा सा ज़्यादा समय ले रहे हैं तो आपको अपनी स्पीड को और ज़्यादा बढ़ाना पड़ेगा। सात नंबर है, देखिए एक बर्तन में दो तरल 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 है यानी कि ए और बी है, विलयन है यहाँ पर देखिए जिनका अनुपात हमें पाँच और तीन का अनुपात दिया गया है। ये मान लेते हैं ए है और ये मान लेते हैं हम बी है। अनुपात कितना है इनका पाँच रेशो तीन यहाँ पर दिया गया है दोनों में। यदि बर्तन में से दस लीटर विलयन निकाला जाता है और उसी मात्रा में बी मिला दिया जाता है, बी मिला दिया जाता है, तो बर्तन में ए और बी का अनुपात दस अनुपात ग्यारह हो जाता है। अब देखिए हमें बताना है कि बर्तन में विलयन को या की मात्रा लीटर में कितनी थी। तो मान लीजिए ये तो पाँच एक्स है और ये तीन एक्स है। अब क्वेश्चन में हमें बोला गया है कि शुरू में यहाँ पर दे दिया गया कि यहाँ पर।
ये हमने माना पाँच एक्स, ये माना हमने तीन एक्स, इसको इक्वेशन बना के सॉल्व कर ले। अब बोला गया है कि इसमें हम मान लेते हैं कि इसमें से दस लीटर घोल इन्होंने निकाल दिया, निकालने के बाद हम इसको सॉल्व कर रहे हैं। अब इसमें बोला गया है कि इसमें ये तो ए है, ये बी है, इसमें बी में क्या किया गया, दस लीटर घोल इन्होंने डाल दिया, क्योंकि जितना मिश्रण में से इन्होंने निकाला उतना ही इन्होंने बी में भर दिया। अब भरने के बाद हुआ क्या, इसमें इनका जो अनुपात हो गया वो दस अनुपात यहाँ पर ग्यारह हो गया। तो ऐसा करने से यहाँ पर x की वैल्यू हम निकाल लेंगे, x की x का मान निकालने के बाद हम जो भी हमसे पूछा जाएगा क्वेश्चन में उसको हम सॉल्व कर सकते हैं। तो इनके हम क्या करते हैं क्रॉस मल्टीप्लाई, तो यहाँ जाएगा ग्यारह पंजे पचपन एक्स बराबर आ जाएगा, देखिए यहाँ पर ये तीस एक्स और बराबर प्लस के यहाँ जाएगा ये हंड्रेड। अब इसमें से माइनस कर देंगे तीस एक्स को बराबर के इस तरफ लाकर, तो यहाँ बचेगा ये पच्चीस एक्स बराबर हो जाएगा ये सौ के, तो x का जो मान आ जाएगा यहाँ पच्चीस चौका सौ की वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर ये चार। तो यहाँ से हम निकाल लेंगे कि टोटल जो मिश्रण है वो उसका मान कितना होगा, तो कितना होगा देखिए पाँच और तीन आठ, यानी कि टोटल मिश्रण होगा, यानी कि आप यहाँ पर भी जोड़ सकते हैं इनको पाँच और तीन आठ रेशो के, तो आठ एक्स, और x की वैल्यू हमने कितनी निकाली है चार, तो चार से इसमें हमने गुणा कर दिया आठ चौक बत्तीस। अभी जो बत्तीस आया ये आंसर नहीं आया हमारा, क्यों नहीं आया, क्योंकि दस लीटर हमने इसमें से निकाला था, तो जब निकालने के बाद जो वैल्यू आई हमारी वो आई है बत्तीस लीटर। इसका मतलब दस लीटर अगर हमने इसमें निकाला था तो दस लीटर हम इसमें ऐड कर देंगे तो बत्तीस और दस हो जाएगा बयालीस। टोटल जो मात्रा होगी विलयन की बर्तन में वो होगी बयालीस लीटर, यानी कि ऑप्शन ए होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। सीपीओ में आया हुआ सवाल है दो हज़ार उन्नीस में, देखिए ये शिफ्ट टू का सवाल है, तो कंफ्यूज नहीं होना इसमें। और बत्तीस लीटर तो ऑप्शन में भी नहीं है, इसका मतलब ये आंसर तो हमारा वैसे नहीं है। क्वेश्चन की पूरी लैंग्वेज को समझना है और उसके बाद हमें आंसर इसका लगाना है। अगला क्वेश्चन है दूध, यहाँ पर देखिए दूध पानी के मिश्रण का चार बटे पाँच है, यानी कि टोटल पाँच में से चार क्या है दूध है, तो इसका मतलब एक पानी है। तो यहाँ देखिए दूध हो जाएगा ये, तो लिख लेते हैं शॉर्ट में, चलो मिल्क और वाटर का जो रेशो दिया गया, मिल्क तो देखिए टोटल टोटल तो देखिए पाँच, यानी कि चार बटे पाँच इसमें मिल्क है, पाँच में से अगर चार मिल्क है तो वाटर कितना होगा पाँच में से एक, यानी कि एक। अब बोला गया है कि यहाँ पर कुल बीस लीटर वाले इस मिश्रण में कुल बीस लीटर है, लेकिन हमारे हिसाब से तो पाँच लीटर है, यानी कि जो यहाँ पर भी आप देखे तो इनको अगर हम जोड़ेंगे तो हमारे हिसाब से जो कुल मात्रा है इनकी वो पाँच लीटर है। मान लीजिए क्वेश्चन में बोला गया कि पाँच लीटर नहीं है, इनकी मात्रा जो है वो बीस लीटर है, तो पाँच का जो मान दिया गया हमें बीस दिया गया, तो एक का मान कितना हो जाए पाँच चौक बीस, चार गुणा है ये इसका, तो हम इसमें भी चार चार से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो जो दूध आ जाएगा वो तो सोलह लीटर आ जाएगा और पानी आ जाएगा यहाँ पर चार लीटर। देखिए आगे बोला गया है यहाँ पर क्वेश्चन में यदि पाँच लीटर पानी और मिलाया जाए तो नए मिश्रण में दूध का प्रतिशत कितना होगा, परसेंट में आंसर हमसे पूछा गया है। मिला रहे हैं हम पानी तो दूध तो सही भी रहेगा, मिला दो इसमें जो भी मिलाना है।
बोला गया है कि यदि पाँच लीटर पानी और मिला दिया जाए तो देखिए पहले जो मिश्रण था वो बीस लीटर था, हम इसमें मिला देंगे पाँच लीटर और पानी, तो मिश्रण कितना हो जाएगा पच्चीस लीटर। मिलाया क्या है पानी, तो दूध तो हमारा पहले सोलह था, अभी भी सोलह ही रहेगा, क्योंकि हमने दूध तो दूध को तो छेड़ा ही नहीं है। जितना सोलह लीटर वो पहले था अभी भी सोलह लीटर ही है, बस पानी क्या है बढ़ा दिया गया है। तो दूध है सोलह, किस में से पच्चीस में से। प्रतिशत के लिए लगा देंगे गुणा में सौ, पच्चीस चौका सौ, सोलह चौका चौंसठ परसेंट हो जाएगी इसमें दूध की मात्रा। ऑप्शन ए होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो देखिए पहले जो दूध की मात्रा थी इसमें वो थी अस्सी परसेंट, पाँच बटे चार का जो यानी चार बटे पाँच का मतलब होता है अस्सी परसेंट, तो चार बटे पाँच पहले इसमें दूध था, लेकिन अभी जो दूध बचा है वो कितने परसेंट बचा है, सिर्फ चौंसठ परसेंट ही बचा है। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पर नौ, दस लीटर घोल में से दो लीटर पानी को वाष्पित किया गया, इस घोल में छः परसेंट नमक पाया गया। अब देखिए दस लीटर में से दो लीटर इन्होंने उड़ा दिया तो बचा कितना आठ लीटर। अब इस आठ लीटर में जो है वो छः परसेंट यहाँ पर देखिए क्या है इसमें छः परसेंट यहाँ पर क्या है इसमें नमक है, आठ छः अड़तालीस पॉइंट फोर एट परसेंट इसमें क्या है नमक। अब आगे बोला गया है कि मूल घोल में नमक की प्रतिशत मात्रा कितनी थी, पहले नमक की मात्रा कितनी थी, तो देखिए नमक की मात्रा जितनी अब है उतनी ही मात्रा पहले थी, लेकिन परसेंट में फ़र्क पड़ा। नमक इसमें क्या है फोर पॉइंट एट है, लेकिन पहले कितना था इतना ही था, क्योंकि इसमें जो दस लीटर पूरा घोल था, दो लीटर इसमें से पानी उड़ा दिया, पानी उड़ाया सिर्फ, नमक तो जितना पहले था उतना ही अभी भी है, यानी कि पॉइंट फोर एट इसमें पहले नमक था, अभी भी इतना ही है। लेकिन पहले जो मिश्रण था ना वो वो कितना था दस लीटर था, लेकिन अभी कितना है आठ लीटर है। पहले वाले में पूछा गया तो दस से हम इसमें क्या दस पर प्रतिशत में निकालने के लिए हमने इसमें क्या किया सौ से मल्टीप्लाई कर दी। तो देखिए ये पॉइंट हटाने के लिए यहाँ से ये दो जीरो कैंसिल हो जाएगा और यहाँ से दस से हमने इसको भाग किया तो यहाँ जाएगा ये point four point eight percent इस क्वेश्चन का राइट आंसर। पहले जो इसमें नमक की मात्रा थी वो थी फोर पॉइंट एट परसेंट, लेकिन अभी जो नमक की मात्रा इसमें है वो कितनी है यहाँ पर देखिए ग्राम में अगर हम देखें तो यहाँ पॉइंट फोर एट यहाँ पर हो जाएगा। तो देखिए गर्म करने पर जो उड़ता है वो सिर्फ पानी उड़ता है, नमक तो नहीं उड़ता। नमक जितना पहले था घोल में उतना ही अभी भी है। पानी का जो चेंज हुआ है सिर्फ दो लीटर में पानी का ही चेंज हुआ है। सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, यहाँ पर एक ग्रुप डी में आया हुआ सवाल है। यहाँ पर।
एक मिश्र धातु एल्यूमिनियम और निकल को तीन चार के अनुपात में मिलाकर बनाई जाती है। इससे बनने बनने के लिए छत्तीस के जी एल्यूमिनियम और डैश कितने केजी, यहाँ पर ये बोला गया कि कितने केजी निकल को पिघलाना पड़ेगा, यानी कि एल्यूमिनियम तो छत्तीस लीटर चाहिए हमें और निकल कितने लीटर, कितने केजी चाहिए, सॉरी यहाँ पर बोला गया है कि छत्तीस किलो इसमें एल्यूमिनियम चाहिए, तो यहाँ पर बोला गया है कि निकल कितने किलो चाहिए होगा और अनुपात हमें दे दिया पहले ही, ये तो देखिए नहीं, एल्यूमिनियम और निकल का जो यहाँ पर रेशो दिया गया है वो दिया गया है तीन रेशो चार। अब एल्यूमिनियम चाहिए कितना, छत्तीस के जी, तो इसमें ये इसका कितने गुना है, बारह गुना, तो इसका भी हम क्या करेंगे बारह गुना कर देंगे, बारह चौक अड़तालीस, तो देखिए अड़तालीस के जी चाहिएगा निकल। ऑप्शन सी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। लास्ट सवाल है यहाँ पर देखिए, पचास लीटर शुद्ध दूध वाले एक कंटेनर से दस लीटर दूध यहाँ पर निकाल कर दस लीटर पानी इसमें डाला जाता है। यदि इस प्रक्रिया को तीन बार दोहराया जाता है तो अंततः पानी और दूध के बीच क्या अनुपात होगा, ये हमें बताना है। पानी के बीच और दूध के बीच का अनुपात कितना होगा। तो देखिए टोटल जो यहाँ पर हमारे पास शुद्ध पचास लीटर जो शुद्ध दूध है, यहाँ पर पचास लीटर यहाँ पर दूध है, इसमें जो हेर फेर की गई है वो दस लीटर की गई है, यानी कि दस लीटर दूध निकाल लिया और उसमें से क्या किया गया, दस लीटर पानी इसमें डाल दिया। पचास में से दस लीटर इन्होंने निकाला, यानी कि इसका मान लीजिए पाँच में से एक इन्होंने निकाला। तो हम क्या करेंगे, कुल और दूध का रेशो निकालेंगे, पानी का नहीं निकालेंगे। यहाँ से हम अपने हिसाब से क्वेश्चन को हम कैसे भी सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए कुल मात्रा कितनी थी पहले दूध की और अब दूध की मात्रा कितनी है वो हम यहाँ से निकाल लेंगे कि अब, या फिर आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि पहले दूध कितना था पहले और अभी दूध कितना है यहाँ पर अभी। तो देखिए यहाँ पर जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो पहले कितना था पाँच मान लीजिए, एक बटे पाँच का मतलब पाँच में से एक कम होगा कितना हो गया चार। अब इसी प्रोसेस को इन्होंने तीन बार दोहराया, या तो आप इसको ऐसे लगा सकते हैं कि तीन यहाँ पर दोनों पर क्यूब चढ़ा दे दिए, बात एक ही है, या फिर आप क्या कीजिए इसको तीन बार ऐसे दोहरा दीजिए, पाँच से कितना हो गया चार, पाँच से कितना हो गया ये चार, यानी कि पहले दूध इसमें कितना था पच्चीस पंजे, यानी पाँच पंजे पच्चीस, पच्चीस पंजे होता है एक सौ पच्चीस लीटर। अभी कितना है यहाँ पर देखिए चार का क्यूब होता है चौंसठ, यानी कि चौंसठ। तो देखिए हमसे पूछा गया है कि अंततः पानी और दूध का के बीच का अनुपात कितना होगा, तो एक ही ऑप्शन में बोला गया है कि चौंसठ होगा, ऑप्शन सी हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। क्योंकि देखिए अभी जो दूध बचा है मिश्रण में वो सिर्फ चौंसठ ही बचा हुआ है।
लेकिन पहले कितना था, 125 लीटर था मान लीजिए, अभी कितना है, चौंसठ लीटर है। ऐसा नहीं है कि यहाँ पर आप सोचो कि यहाँ तो सिर्फ पचासी लीटर दिया गया है, हमने सिर्फ अपने हिसाब से इसको रेशो में बदला है। तो यहाँ पर अनुपात में हम इसको कैसे ही सॉल्व कर सकते हैं। तो अगर आप देखिए 125 में से, तो यहाँ पर 125 में से आप इसमें से माइनस कर दीजिए चौंसठ लीटर को, क्योंकि देखिए इस 125 लीटर में मान लीजिए चौंसठ लीटर यहाँ पर अगर दूध है तो बचा हुआ पानी होगा, तो पानी कितना है यहाँ पर अनुपात में निकल के आएगा। तो यहाँ देखिए पाँच में से चार गया एक बचा और बारह में से छः गया छः बचा, तो पानी होगा इकसठ और दूध होगा यहाँ पर चौंसठ। तो देखिए यही होगा आंसर हमारा इकसठ चौंसठ, ऑप्शन सी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। जो देखिए उसमें पानी और दूध के बीच का जो रेशियो होगा वो इकसठ और चौंसठ होगा। तो ये थे कुछ सवाल यहाँ पर देखिए alligation के यानी कि मिश्रण के। तो उम्मीद करना ये वीडियो आपको पसंद आएगी, पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल पर नया हो तो चैनल को प्लीज़ सपोर्ट करो, सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद। और इससे पहले वाले वीडियो को आप चैप्टर वाइज ज़रूर देखिएगा ताकि आप सभी क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर सको और काफ़ी कम समय में आपकी क्या है पूरा का पूरा चैप्टर रिवाइज हो जाए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।